चलिए तो python का introduction हमने देख लिया python क्या होता है उसका use कहां पर होता है python से हम लोग क्या क्या कर सकते है python language हमें क्यों सीखना चाहिए बाकी languages के compare में कितना easy है python language यह भी हमने देखा था आज के इस video में हम लोग यह देखने वाल है कि python को कैसे install करते हैं मतलब हमें क्या क्या चीजे install करने पड़ेगी python सीखने के लिए तो देखिए सबसे पहले तो आपको install करना है python और आप अपना web browser जो कुछ भी होगा आपके पास उसमें जाकर करके आपको python search करना है तो यहां प आप जैसे open करेंगे तो यहां पर आपको downloads यह आपको दिख रहा है ना यहां पर डाइरेक्टली इस जगह पर क्लिक कर सकते देखिए python 3.8.3 यह python का भी current version है यह आपको क्लिक करना है यहां पर जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपका downloading start हो जाएगा और यह पूछेग चाहां पहले से download करके रखा तो मैं download फिर से नहीं करना चाहूंगा download कर लेना है और download करने के बाद उसको install कर लेना है अभी install करना हमें out है हमने आपने जिंदगी में बहुत सारे शॉफ्ट किया थौ आपको इंश्टाल कर लेना है लेकिन एक चीश्ड द्यान में रखना है कैसे ऊपको इंश्टाल करना है मैं बता हूं अ disappointment जब आप इंश्टाल कर रहे होंगे जब आप इंस्टाल कर रहे होंगे तो तो वहां पर एक option आएगा add your path ये option आएगा उस पर आपको check करना है मैं दिखा रहा हूँ ऐसा कुछ image मिलता है तो हां यहां पर देखिए add python 3.72 path यह से कुछ आएगा मतलब path add करने के लिए बोला जागा हलाकि आप यह click यहां पर check नहीं करते तो फिर आपको manually system variable में जाकर कि यह काम करना पड़ता है तो वह बहुत दाम जाम है आप यहीं से directly कर ले हो जाएगा वह काम है ना तो यहां पर इसको check कर ले यहां पर इसको क्या कर ले चेक कर ले इसक install now पर आपको कहले आपको यह बात ध्यान में रखना है कि यह 8 python 3.7 to path इस तरह के से कुछ भी अगरा रहा है तो इसको check कर ले है ना उसके बाद आपको क्या करना है install now पर क्लिक करना है installation start हो जाएगा install हो जाएगा चलिए जब install हो जाए तो कैसे आपको पता चलेगा कि install तो आपको क्या करना है यहां पर जाकर कर सेर्च करना है python इस तदरीके से और अगर यह आ रहा है ile इस तदरीके से कुछ भी अ हो जाएक है तो समझ लाईंगोश हो चुका है और एक चीज आपको करना है कि आपको क्या करना है cmd command prompt यह open करना अपना laptop का यह desktop जो भी आप यूज़ कर रहे हैं अपने system का यह open कर लेना है then यहाँ पे आपको एक command देना है pip यह अगर दियें और काम कर गया तो समझ लें कि हमारा path जो है python का वो add हो चुका है अगर मैं enter hit करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेगा कुछ कुछ आएगा और अगर कुछ आ रहा है तो सही यह path जो है वो add हो चुका है अगर यहाँ पे यह आ रहा है कि peep is not recognized इस तरीके से कुछ आ रहा है तो समझ जाएए का आपका path add नहीं हुग है तो यहाँ इस तरीके से python का है ना जैसे आप c language वगरा करते होंगे तो वहां पर हम क्या करते थे code block टाइप का एक id इंस्ट्ल करते थे ना तो यहाँ पर पाइचार्म इंस्ट्रोल करेंगे तो पाइचार्म आपको यह सर्च करना है और यहाँ पर इसको डाउनलोड कर लेना है अभी कौन सा डाउन है और है पॉसी के साथ इंस्ट्बड करना है तो अभी आपको तो चीज़न पात करना है ने बताया पाइचन पाइचार्म है ना और एड पात करना आपको बिल्कुल नहीं भूल नहीं है पाइथन इंस्टोल करते वग तो I hope कि आप कर लेंगे उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो से पाइथन प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे ओके थैंक्यू